हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम रिमेनिंग Non-chordate एनिमल्स के डाइजेस्टिव सिस्टम्स और feeding मैकेनिज्म को स्टडी करेंगे। नियंथिस या नीरिस में जो डाइजेस्टिव सिस्टम होता है उसमें एलिमेंट्री कैनाल कंप्लीट पाई जाती है, जो कि माउथ से लेकर एनस तक एक्सटेंड करती है। स्ट्रेट ट्यूब होती है, ये बॉडी कैविटी में सस्पेंडेड रहती है डोर्सल मेसेंट्री के थ्रू, और उसमें तीन अलग-अलग पार्ट्स हम डिस्टिंग्विश कर सकते हैं। पहला पार्ट होता है एलिमेंट्री कैनाल का स्टोमोडियम या फोरगट, जिसमें बकल कैविटी और फेरिंग्स इंक्लूड किए गए हैं। मेसेंट्रॉन और मिडगट इसका मिडिल पार्ट है, जिसमें इसोफेगस, स्टमक, इंटेस्टाइन आते हैं, और प्रोक्टोडियम और हाइंडगट जिसमें कि रेक्टम को इंक्लूड किया जाता है। फोरगट और हाइंडगट जो है इंटरनली लाइन रहते हैं एक्टोडर्मल एपिथेलियम से और साथ में क्यूटिकल से, और ये कंटिन्यूस होती है बॉडी वॉल के साथ, जबकि मिडगट हमेशा लाइन रहता है एंडोडर्मल एपिथेलियम से। माउथ की बात करें तो माउथ इसमें ट्रांसवर्सली होता है, स्लिट है जो कि वेंट्रली ओपन हो रहा है प्रोस्टोमियम के बिल्कुल नीचे। माउथ आगे बकल कैविटी में लीड करता है। बकल कैविटी के बाद आता है आपका फेरिंग्स, जो कि हाईली मस्कुलर होता है। इसकी जो क्यूटिकल लाइनिंग है फेरिंग्स की इंटरनली, वो कई प्लेसेस पे थिक होके डेंटिकल्स या पैराग्नेथ या टीथ जो है फॉर्म करती है। इनका नंबर्स और अरेंजमेंट हर स्पीशीज़ के लिए स्पेसिफिक होता है। फेरिंग्स का जो पोस्टीरियर पार्ट है उसमें जो है लिटरली वॉल में, उसकी दीवार में काइटिनस जॉस का एक पेयर एम्बेडेड रहता है, जो कि काफ़ी स्टाउट और मोबाइल जॉज होते हैं। जो इन जॉज का इनर मार्जिन है वो सेरेटेड होता है, और बकल कैविटी ऑफ फेरिंग्स साथ में एक मस्कुलर कोट में रैप्ड होते हैं, और उनको एक साथ जो है ये एनिमल नीरिस बाहर इवर्ट कर सकता है, और एक प्रोबोसिस और इंट्रोवर्ट जो है ये एनिमल में फॉर्म कर रहे हैं। इससे क्या होता है, जॉ जो आ, बिल्कुल इनर फेरिंग्स की वॉल पर प्रेजेंट है, वो जब बकल कैविटी और फेरिंग्स दोनों को बाहर इवर्ट करता है ये एनिमल, तो होता क्या है, वो जॉस बाहर की तरफ टिप पर जो है एक्सपोज हो जाते हैं और उसकी हेल्प से ही अपना प्रे फिर कैप्चर कर सकता है। फेरिंग्स इसोफेगस में लीड करता है। इसोफेगस नैरो ट्यूब है एक। उसके बाद ये स्टमक और स्टमक इंटेस्टाइन में खुलते ही है। ये जो मिडगट है इसमें दोनों इंक्लूडेड हैं, स्टमक और इंटेस्टाइन, और इनमें ग्लैंड सेल्स प्रेजेंट होते हैं जो कि डाइजेस्टिव एंजाइम सिक्रीट करेंगे। रेक्टम और हाइंडगट लास्ट पार्ट है पोर्शन एलिमेंट्री कैनाल का, जो कि लास्ट बॉडी सेगमेंट पाइसिडियम में प्रेजेंट होता है, बाहर की ओर खुलता है ये टर्मिनल एनस के थ्रू।
बात करते हैं इसके feeding मैकेनिज्म की, तो नीरिस कार्निवोरस होता है, रेप्टोरियल फीडर है। ये क्या करता है कि स्मॉल क्रस्टेशियंस, वॉर्म लार्वी वगैरह पर फीड करता है। तो जब इसका प्रोबोसिस या जो इंट्रोवर्ट है ये इसे बाहर की ओर एकदम एवर्ट कर देता है, तो इस पर जो जॉस प्रेजेंट होते हैं उनकी हेल्प से ही नहीं ये कैप्चर करता है अपने प्रे को पकड़कर और फिर अपनी बॉडी के अंदर एलिमेंट्री कैनाल में उन्हें अंदर ले लेता है। इस प्रोबोसिस या इंट्रोवर्ट को बाहर एवर्ट करने के लिए स्पेशल प्रोट्रैक्टर मसल जो है इसमें प्रेजेंट होती है और रिट्रैक्शन यानी वापस अंदर लेने के लिए रिट्रैक्टर मसल्स होती हैं। तो प्रोट्रैक्टर मसल्स इसे बाहर की ओर इवर्ट करने के लिए और रिट्रैक्शन के लिए रिट्रैक्टर मसल्स इसमें प्रेजेंट होती है। इसके अलावा digestion जो है इसमें एक्स्ट्रा सेलुलर होता है। जब ये मिडगट से फूड पास हो रहा है तो वहाँ पर जो भी ग्लैंड सेल्स हैं वो डाइजेस्टिव एंजाइम सिक्रीट करते हैं, जिसमें प्रोटीएजेस, एमाइलेजेस और लाइपेजेस प्रेजेंट होते हैं। प्रोटीएजेस प्रोटीन्स, एमाइलेजेस स्टार्च और लाइपेजेस फैट्स का हाइड्रोलिसिस करते हैं। कोई भी इनडाइजेस्टेबल फूड पार्टिकल फिर फाइनली उसका इजेशन किया जाता है एनस के थ्रू। इसके बाद हम बात करते हैं पैलेमोन के डाइजेस्टिव सिस्टम की। पैलेमोन में एलिमेंट्री कैनाल को भी हम तीन डिस्टिंक्ट रीजन्स में डिवाइड कर सकते हैं। फोरगट जिसमें mouth, buccal cavity, oesophagus, stomach को इंक्लूड किया जा रहा है। मिडगट जिसमें केवल इंटेस्टाइन है और हाइंडगट और रेक्टम। तो यहाँ भी फोरगट और हाइंडगट जो है इंटरनली क्यूटिकल से लाइन रहते हैं, इंटीमा कहा जाता है इसे, जबकि मिडगट लाइन रहता है एंडोडर्म के द्वारा। माउथ जो है फ्रंट में प्रेजेंट होता है प्रॉन में, और इसे जो है अब लेब्रम जो है आगे से कवर कर रहा है। लेटरली से इंसीजर प्रोसेसेस इसके लेटरल में प्रेजेंट हैं मैंडिबल्स के, और पीछे बाइलोब्ड लेबियम जो है इसे सराउंड कर रहा है। बकल कैविटी में खुलता है माउथ, जिसमें जो बकल कैविटी है उसमें मैंडिबल्स में प्रेजेंट जो मोलर प्रोसेसेस होते हैं वो एक दूसरे के अपोजिट यहाँ बकल कैविटी में प्रेजेंट होते हैं। इनका फंक्शन होता है फूड जो भी इनके बीच में आए उसे क्रश कर देना। बकल कैविटी आगे ईसोफेगस में लीड कर रही है और ईसोफेगस फिर कार्डियक स्टमक के फ्लोर पर जो है ओपन होता है। ईसोफेगस में चार लॉन्गिट्यूडनल फोल्ड्स जो है देखने को मिलते हैं। स्टमक जो है सिफेलोथोरेसिक कैविटी का ज़्यादातर स्पेस ऑक्यूपाई कर रहा है और उसमें भी दो पार्ट्स हम डिस्टिंग्विश कर सकते हैं। एक लार्ज एंटीरियर कार्डियक स्टमक होता है, एक स्मॉलर पोस्टीरियर पाइलोरिक स्टमक है। कार्डियक स्टमक में जो उसकी इनर क्यूटिकुलर लाइनिंग है इंटीमा, उसमें कई सारे लॉन्गिट्यूडनल फोल्ड्स जो हैं प्रेजेंट होते हैं और इन फोल्ड्स के ऊपर जो है ब्रिसल्स प्रेजेंट होते हैं बहुत ही छोटे छोटे। इसके अलावा जो जहाँ पर ईसोफेगियल ईसोफेगस जो है ओपन हो रहा है स्टमक में, वहाँ पर जो एक सर्कुलर प्लेट पाई जाती है और उसके पीछे स्टमक के रूप पर लेंसियोलेट प्लेट पाई जाती है। इसके अलावा एक और ट्रायंगुलर प्लेट पाई जाती है जो कि कार्डियक स्टमक के मिड वेंट्रल फ्लोर में एम्बेडेड रहती है, उसे हम हेस्टेट प्लेट कहते हैं। इस जो हेस्टेट प्लेट है आ, इसका जो लुक है वो बिल्कुल एक स्पीयर या भाले के हेड के समान होता है, इसलिए इसे हेस्टेट प्लेट कहा जाता है। जो अपर सरफेस है हेस्टेट प्लेट का, उस पर कई सारे सीटी देखने को मिलते हैं और बीच में एक मीडियन रिज होती है, जबकि इसका जो पीछे का पोस्टीरियर ट्रायंगुलर पार्ट है वो जो है कार्डियोपाइलोरिक अपर्चर की एंटीरियर बॉर्डर फॉर्म कर रहा है। और जो लेटरल साइड होती है स्टेट प्लेट की, उसे सपोर्ट करने के लिए एक सपोर्टिंग रॉड प्रेजेंट होती है, लेटरली नीचे प्रेजेंट होती है, और जो लेटरल बॉर्डर है वहाँ पर भी एक लेटरल ग्रूव जो है देखने को मिलती है। हर ग्रूव की इनर साइड पर एक सपोर्टिंग रॉड है, आउटर साइड पर एक और रिज्ड प्लेट क्यूटिकल की बनी हुई वो प्रेजेंट होती है। तो ये जो रिज्ड प्लेट होती है इस पर कई सारे ब्रिसल्स पाए जाते हैं, इसे हम कॉम्ड प्लेट कहते हैं। कॉम्ड प्लेट कहाँ प्रेजेंट होती है? हेस्टेट प्लेट के लिटरली दोनों तरफ। तो इसमें जो ब्रिसल्स प्रेजेंट होते हैं कॉम्ड प्लेट में, ये क्या करते हैं, लेटरल ग्रूव को एक तरह से कवर कर रहे हैं और कॉन्स्टेंटली मूव होते रहते हैं। ये दोनों कॉम्प्लेट्स कॉम्प्लेट्स जो है आगे जाके एंटीरियरली जो है यूनाइट हो जाती हैं और इसके अलावा कॉम्प्लेट के तो ये हर एक कॉम्प्लेट्स के तरफ जो लेटरल वॉल है कार्डियक स्टमक की, फोल्ड होके एक लेटरल लॉन्गिट्यूडनल फोल्ड बनाती है। ये जो फोल्ड्स हैं लेटरल लॉन्गिट्यूडनल फोल्ड्स, इनको गाइडिंग रिजेस कहा जाता है क्योंकि ये फूड को गाइड कर रही है कार्डियोपाइलोरिक अपर्चर की थ्रू। तो ये तो हुआ हेस्टेट प्लेट का जनरल स्ट्रक्चर। और जो कार्डियोपाइलोरिक अपर्चर होता है जो इसके through cardiac stomach pyloric stomach में खुल रहा है, वो एक्स शेप का होता है और इसे गार्ड करने के लिए यहाँ पर चार वॉल्व्स जो हैं एक्चुअली पाई जाती हैं। फिर बात करते हैं पाइलोरिक स्टमक की। पाइलोरिक स्टमक एक स्मॉल चैम्बर है जो कि पोस्टीरियर एंड पे प्रेजेंट है कार्ड कार्डियक स्टमक के। इसकी वॉल्स में भी जो है फोल्ड्स पाए जाते हैं और इसकी वॉल्स में फोल्ड्स पाए जाने की वजह से इसकी कैविटी को हम दो भागों में बांट सकते हैं। एक वेंट्रल चैम्बर होता है, एक डोर्सल चैम्बर। जो वेंट्रल चैम्बर है वो बड़ा बड़ा होता है डोर्सल चैम्बर के मुकाबले, और वेंट्रल चैम्बर का जो फ्लोर है उसे कवर करती है फिल्टर प्लेट।
इसके अलावा वेंट्रल चैम्बर की जो साइड साइड में लेटरली जो वॉल्स हैं उनमें भी ब्रसल्स जो है कई सारे पाए जाते हैं, जो कि फ़िल्टर प्लेट के साथ मिलकर एक स्ट्रेनर या फ़िल्टर जो है वो बना रहे हैं। तो पायलोरिक फिल्टरिंग अपरेटस बुलाया जाता है इसे, जो मिलके बनाए फ़िल्टर प्लेट से और जो साइड वॉल से वेंट्रल चैम्बर की जहाँ पर ब्रिसल्स पाए जा रहे हैं उन दोनों से। तो ये जो पायलोरिक फिल्टरिंग अपरेटस होता है ये क्या करता है कि केवल लिक्विड फूड को ही आगे पास होने देता है। इसके अलावा इस फिल्टरिंग अपरेटस के जस्ट पीछे पीछे जो है हेपेटोपेनक्रियाटिक डक्ट्स की पेयर्ड ओपनिंग्स प्रेजेंट रहती हैं। मिडगट की बात करें तो मिडगट या इंटेस्टाइन जो है नैरो स्ट्रेट ट्यूब होती है, इसमें भी लॉन्गिट्यूडनल फोल्ड्स जो है प्रेजेंट रहते हैं। हाइंडगट सबसे शॉर्टेस्ट शॉर्टेस्ट पोर्शन है एलिमेंट्री कैनाल का, इसमें भी इंटरनली लॉन्गिट्यूडनल फोल्ड्स प्रेजेंट होते हैं। एनस के थ्रू बाहर खुलता है। एनस जो है टेल्सन के बेस पर सिचुएटेड रहती है प्रॉन में। इसके बाद बात करते हैं हिपेटोपेनक्रियास की। तो हिपेटोपेनक्रियास जो है प्रॉन में वो सिपेलोथोरेसिक कैविटी को एक तरह से पूरी तरह फिल कर रहा है और ये गोनाइड्स के बिल्कुल नीचे प्रेजेंट होता है। ऑरेंज कलर का बाई लोब्ड मास है ये। स्टमक को सराउंड करता है लिटरली, वेंट्रली और उसकी पोस्टीरियर साइड्स पर भी। हिपेटोपेनक्रियास में कई सारी ब्रांचिंग ट्यूब्यूल्स पाई जाती हैं और कनेक्टिव टिश्यू पाया जाता है इनको साथ में रखने के लिए। ये ट्यूब्यूल्स जो है जॉइन होकर बहुत ही बड़ी बड़ी फिर धीरे धीरे कैनाल्स बनाती हैं। अल्टीमेटली ये दो लार्ज हेपेटोपेनक्रियाटिक डक्ट्स फॉर्म करती हैं, जो कि आपको पता है पायलोरिक स्टमक में जो फिल्टर प्लेट है उसके जस्ट पीछे वेंट्रल चैम्बर में ओपन होती है। Hepatopancreas actually pancreas, small intestine और लिवर का तीनों का फंक्शन जो है ये करता है। तो ये डाइजेस्टिव एंजाइम सिक्रीट कर रहा है जो कि कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और फैट्स को डाइजेस्ट कर सके, जस्ट लाइक पेनक्रियास। मिडगट की तरह ये फंक्शन करता है जब ये एब्जॉर्ब करता है डाइजेस्टिव फूड मटेरियल को, और लिवर की तरह फंक्शन करता है क्योंकि ये स्टोरेज ऑर्गन भी है ग्लाइकोजन, फैट और कैल्शियम के लिए। तो प्रॉन जो है मेनली एल्गी, मॉस और कुछ एक्वेटिक वीड्स पर फीड करता है। ओकेजनली कुछ स्मॉल एनिमल जैसे इंसेक्ट्स हैं, स्नेल्स हैं, टेडपोल्स हैं, उनको भी फीड कर सकता है। तो इसमें digestion की या एब्जॉर्प्शन की बात करें तो फूड जब हेस्टेड प्लेट के ऊपर से पास होता है तो हेस्टेड प्लेट में दोनों तरफ जो कॉम्ड प्लेट होती है उसमें ब्रिसल्स होते हैं, वो उसे स्मॉलर पार्टिकल्स में कट कर देते हैं। इसके बाद जब ये पायलोरिक चैम्बर में ओपन होता है, पायलोरिक चैम्बर में सॉरी पायलोरिक स्टमक में एंटर करता है, वहाँ पर जो फिल्टर फिल्टरिंग अपरेटस है उसके थ्रू ये जो फूड है वो फिल्टर्ड होता है डाइजेस्टेड फूड, और जो केवल लिक्विड फूड है वही आगे पास होता है। तो बहुत ही फाइनेस्ट फूड पार्टिकल ही एंटर करते हैं कहाँ, हेपेटोपेनक्रियाटिक डक्ट्स में और उसके थ्रू हेपेटोपेनक्रियास में, जहाँ पर उनका हाइड्रोलिसिस और एब्जॉर्प्शन होता है। कोई भी रेजिडुअल फूड है तो वो डोर्सल पायलोरिक चैम्बर के थ्रू होता हुआ मिडगट में पहुंचता है, जहां उसका digestion और एब्जॉर्प्शन हो सकता है। इसके बाद अल्टीमेटली वो हाइंडगट में पहुंचेगा, जहां से एनस के थ्रू कोई भी अनडाइजेस्टिव फूड मटेरियल बाहर फेंक दिया जाता है।
अब हम बात करते हैं एस्टेरिस या सी स्टार के डाइजेस्टिव सिस्टम की। तो इसमें एक कंप्लीट डाइजेस्टिव ट्रैक्ट पाया जाता है जो कि इसकी सेंट्रल डिस्क में सिचुएटेड रहता है। माउथ इसकी फर्स्ट ओपनिंग है, एनस इसकी लास्ट ओपनिंग है और इनके बीच में ईसोफेगस, स्टमक और इंटेस्टाइन सिचुएटेड होते हैं। माउथ पेंटागोनल होता है, पेंटागोनल अपर्चर है सी स्टार में जो कि पेरियोरल मेम्ब्रेन के द्वारा सराउंडेड रहता है, इसे पेरिस्टोम कहते हैं। ओरल साइड पर सेंट्रल डिस्क की जो ओरल साइड है वहाँ पर माउथ सिचुएटेड रहता है। ईसोफेगस में ओपन होता है माउथ, ईसोफेगस स्टमक में ओपन होता है। स्टमक जो है ज़्यादातर इंटीरियर जो स्पेस है सेंट्रल डिस्क में उसको ऑक्यूपाई करता है और उसको हम डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं ओरल पार्ट या कार्डियक स्टमक और अबोरल पार्ट या पाइलोरिक स्टमक में। कार्डियक स्टमक की बात करें तो कार्डियक स्टमक जो एक्चुअली डिवाइडेड है फाइव लोब्स में, क्योंकि सेंट्रल डिस्क से जो फाइव आर्म्स निकल रहे हैं उसके अकॉर्डिंग, और जितना भी कार्डियक स्टमक है उसको जो है माउथ के थ्रू इवर्ट कर दिया जाता है बाहर at the time of feeding. और रिट्रैक्शन के लिए इसमें पांच पेयर्स पाई जाती हैं रिट्रैक्टर मसल्स की। बात करते हैं अगले हिस्से की, तो वो है पाइलोरिक स्टमक जो कि पेंटागोनल सेक होता है, इंटेस्टाइन में ओपन हो रहा है। ये होता क्या है, इसमें हर एंगल पर जो है आर्म्स के एंगल पर एक डक्ट जो है इसमें खुलती है पाइलोरिक स्टमक में, उसे पाइलोरिक डक्ट बुलाया जाता है। इसके अलावा ये जो पाइलोरिक डक्ट है वो पाइलोरिक सीका या डाइजेस्टिव ग्लैंड से ओपन हो रही है यहाँ पे। तो पाइलोरिक सीका या डाइजेस्टिव ग्लैंड्स एक पेयर प्रेजेंट होते हैं सी स्टार के हर आर्म में, और इनसे जो डक्ट निकल रही है पाइलोरिक डक्ट वो पाइलोरिक स्टमक पे ओपन होती है। तो ये जो पाइलोरिक सीका है उनमें एक्चुअली सिक्रीटरी और ग्रेनुअल सेल्स पाए जाते हैं जो कि एंजाइम सिक्रीट कर रहे हैं, प्रोटियोलिटिक, एमाइलोलिटिक और लिपोलिटिक एंजाइम्स। म्यूकस सेल्स पाए जाते हैं, कुछ स्टोरेज सेल्स होते हैं स्टोर करने के लिए, करंट प्रोड्यूसिंग सेल्स भी इनमें पाए जाते हैं जिनमें लॉन्गर फ्लैजला होते हैं और वो एंजाइम्स का जो एक स्टडी फ्लो मेंटेन करते हैं स्टमक के लिए। इसके बाद आता है इंटेस्टाइन। इंटेस्टाइन जो ट्यूब है वो अबोरल सरफेस तक वर्टिकली एक्सटेंड करती है, वहाँ पर ये ओपन होती है एनस के थ्रू, और एनस अपर्चर जो है एबोरल सरफेस पे पाया जाता है सेंट्रल डिस्क के। तो सी स्टार का feeding मैकेनिज्म देखें तो ये एक वोरेशियस कार्निवोर है। ये clams, oyster, mussels, snails, crabs, barnacles, worms और सी अर्चिन्स यहाँ तक कि दूसरी स्मॉलर स्टार फिश पर भी फीड करता है। इसके अलावा कुछ स्मॉल फिशेस और इंजर्ड या डेड एनिमल्स पर भी फीड कर सकता है। तो अपना प्रे कैप्चर करने के लिए अपने आर्म्स और ट्यूब फीट की हेल्प लेता है। और इसके अलावा ये क्या करता है कि जो कार्डियक स्टमक है इसका, उसको इवर्ट कर देता है अपने प्रे पर जो इसने कैप्चर किया है। फिर उसमें जो सिक्रेशंस होते हैं स्टमक और पाइलोरिक स्टमक में और पाइलोरिक सीका में, वो उस प्रे के ऊपर, उस शिकार के ऊपर पोर कर दिए जाते हैं। ये एंजाइम्स उसे धीरे धीरे डाइजेस्ट करने लग रहे हैं। तो एक तरह से digestion जो है सी स्टार में वो बॉडी के बिल्कुल आउटसाइड में हो रहा है और डाइजेस्टेड मटेरियल्स को फिर एलिमेंट्री कैनाल्स में, एलिमेंट्री कैनाल में जो है जब रिट्रैक्ट किया जाएगा कार्डियक स्टमक को तो उसके साथ अंदर ले लिया जाएगा। एब्जॉर्प्शन फूड का होता है पाइलोरिक सीका में, इंटेस्टाइन क्योंकि बहुत शॉर्ट है यहाँ पर, और जो भी अनडाइजेस्टेड मटेरियल बचा उसे एक्चुअली माउथ के थ्रू ही बाहर निकाल दिया जाता है। बहुत ही कम इजेक्शन जो है इसमें एनएस के थ्रू देखने को मिलता है। इसके बाद हम बात करते हैं लेमेलिडेंस की। तो जो लेमेलिडेंस है या यूनियो है, उनमें जो है फ़िल्टर feeding मैकेनिज्म पाया जाता है। इनमें जो एलिमेंट्री कैनाल होती है उसमें माउथ है, पहला पहली जो ट्रांसवर्स स्लिट के समान ये प्रेजेंट होता है, और इसके दोनों तरफ जो है एक पेयर पाया जाता है फ्लैशी फ्लैप्स का, उसे हम लेबियल पैल्प्स बुलाते हैं। ये जो पैल्प्स हैं ये माउथ के ऊपर आपस में जो है यूनाइट होकर एक अपर लिप बना रहे हैं, जबकि माउथ के नीचे फ्यूज़ होकर ये लोअर लिप फॉर्म करते हैं। तो एक तरह से एक माउथ है और वो दो लिप्स के द्वारा इनक्लोज है। इसके अलावा जॉज या रेडुला जैसी जो स्ट्रक्चर्स होते हैं जो आपको पायला में देखने को मिलते हैं वो यहाँ प्रेजेंट नहीं है, क्योंकि एक फिल्टर फीडर है ये। माउथ जो ईसोफेगस में खुलता है, ईसोफेगस की इनर वॉल सिलेटेड होती है, ईसोफेगस स्टमक में खुलता है। स्टमक सराउंडेड रहता है एक पेयर डाइजेस्टिव ग्लैंड या लिवर के द्वारा। स्टमक को दो रीजन्स में बांटा जा सकता है, एक डोर्सल पोर्शन है जिसमें कि ईसोफेगस खुल रहा है और डाइजेस्टिव ग्लैंड की डक्ट्स ओपन होती हैं। वेंट्रल ट्यूबुलर स्टाइल से एक स्टमक में पाया जाता है जो कि एक्चुअली एक जेलेटिनस रॉड का बना होता है, इसे हम क्रिस्टलाइन स्टाइल बुलाते हैं। तो होता क्या है, जो स्टाइल सेक है, ये स्टाइल सेक की जो एपिथेलियम है वो सिक्रीट करती है म्यूकोप्रोटीन, और इन म्यूकोप्रोटीन जब ये कंसेंट्रिक लेयर्स में अरेंज हो जाता है तो ये क्रिस्टलाइन स्टाइल एक जेलेटिनस रॉड जो है फॉर्म होती है। इसमें एक्चुअली डाइजेस्टिव एंजाइम्स प्रेजेंट होते हैं, एमाइलेज और ग्लाइऑक्सी ग्लाइकोजिनेज। जो स्टाइल सेक के सीलिया हैं वो इस क्रिस्टलाइन स्टाइल को रोटेट करते हैं और आगे की ओर मूव करते हैं, बिल्कुल एक स्क्रू की तरह। तो इसका जो फ्री एंड होता है जब वो स्टमक की वॉल से स्ट्राइक करेगा तो होता क्या है कि स्टमक की जो वो जगह है जहाँ पर ये स्ट्राइक कर रहा है तो उसकी क्यूटिकल लाइनिंग जो है काफ़ी थिक होकर एक गैस्ट्रिक शील्ड बनाती है। तो ये गैस्ट्रिक शील्ड है, तो ये जब इससे टकराएगा बार बार तो इस क्रिस्टलाइन स्टाइल का जो हेड है वहाँ से बहुत ही छोटे छोटे से फ्रेगमेंट्स जिनमें कि एंजाइम्स प्रेजेंट है एक्चुअली वो ब्रेक होते जाते हैं इससे, और जो फूड पार्टिकल्स स्टमक में प्रेजेंट है उसके साथ में ये मिक्स होते जाते हैं।
इसके अलावा जो स्टमक है उसका जो डोर्सल पोर्शन है उसमें फोल्ड्स पाए जाते हैं, बहुत ही फोल्डेड होता है वो, जहाँ पर उसमें डाइजेस्टिव ग्लैंड की डक्ट्स ओपन हो रही हैं उस एरिया में। ये फोल्ड्स क्या हेल्प करते हैं, सॉर्टिंग मैकेनिज्म में हेल्प करते हैं। ये क्या करते हैं, एक्चुअली जो यूजलेस सब्सटेंस है उसे इंटेस्टाइन में लेकर जाते हैं, जो कि पार्शियली डाइजेस्टेड फूड है उसे ये डाइजेस्टिव ग्लैंड की डक्ट में लेके जाते हैं, और जो वेस्ट मटेरियल है उसे जो है ये जो कि डाइजेस्टिव ग्लैंड से वापस आया है वेस्ट मटेरियल जिसका digestion नहीं हो चुका उसे फिर इंटेस्टाइन में ले लेकर जाते हैं। और इस दौरान जो स्टमक में फूड पार्टिकल प्रेजेंट है उनके साथ ये फूड जो बिल्कुल यूजलेस वेस्ट मटेरियल है वो बिल्कुल मिक्स नहीं हो पाता। तो एक सॉर्टिंग मैकेनिज्म जो है यहाँ पर देखने को मिल रहा है। ये क्या कर रहा है सॉर्टिंग मैकेनिज्म, जो यूजलेस सब्सटेंस है उसे इंटेस्टाइन में भेज रहा है, जो जिस जो डाइजेस्टेड हो चुका है स्टमक में उस फाइन फूड पार्टिकल पार्टिकल को ये डाइजेस्टिव ग्लैंड की डक्ट्स के थ्रू वहाँ भेज रहा है। और ऐसा कोई फूड मटेरियल अगर डाइजेस्टिव ग्लैंड से वापस आता है जो कि यूजलेस है, वेस्ट है, तो इसे वापस ही इंटेस्टाइन में भेज रहा है और साथ में जो स्टमक में पहले से प्रेजेंट है फूड पार्टिकल्स उनके साथ मिक्सिंग को उन्हें मिक्स होने से रोक रहा है। इंटेस्टाइन जो है स्टमक के पोस्टीरियर एंड से निकलती है और ये वेंट्रली फुट तक जाती है, जहाँ पर ये कॉइल कॉइल्ड हो जाती है। और एक्चुअली में जो इसकी कॉइलिंग है उसमें जो असेंडिंग लिम्ब है और जो डिसेंडिंग लिम्ब है वो आपस में पैरेलल होते हैं और फिर ये कंटिन्यू करती है इंटेस्टाइन रेक्टम में। सबसे पोस्ट टर्मिनल पार्ट है रेक्टम इंटेस्टाइन का या एलिमेंट्री कैनाल का, इसकी वॉल जो है फोल्डेड होती है। एक लॉन्गिट्यूडनल मिड वेंट्रल फोल्ड जो इसमें पाया जाता पाया जा रहा है जिसे टिफ्लोसोल जो है बुलाया जाता है। फाइनली रेक्टम जो है वो एनस में ओपन हो रहा है, जो कि एक्चुअली जो पोस्टीरियर पार्ट है एनस के थ्रू जो है पोस्टीरियर पार्ट है सुप्राब्रैंकियल चैम्बर का, या जिसे क्लोएका बुला सकते हैं, उसमें यानी ये एनस जो है खुलती है। जो डाइजेस्टिव ग्लैंड इनमें पाया जा रहा है वो डाइजेस्टिव डाइवर्टिकुलम या लिवर भी कहते हैं उसे, पेयर्ड होते हैं ये और स्टमक को सराउंड कर रहे हैं। ये स्टमक के डोर्सल पोर्शन में खुलते हैं जैसे बताया डक्ट्स के थ्रू। तो इनमें होता क्या है कि ये जो डाइजेस्टिव ग्लैंड की डक्ट्स हैं उनमें दो ट्रैक्ट्स आपको देखने को मिल सकते हैं। एक ट्रैक्ट जो है फूड पार्टिकल्स को ग्लैंड में लेके जा रहा है और एक ट्रैक्ट होता है एक्सेलेंट ट्रैक्ट जो कि एक्चुअली वेस्ट को वापस से स्टमक में लेके आ रहा है। तो जो इनहेलेंट ट्रैक्ट है यानी जो फूड पार्टिकल्स को ग्लैंड में लेकर जा रहा है वो नॉन सीलिएटेड होता है, और जो एक्सहेलेंट ट्रैक्ट है यानी जो कि वेस्ट पार्टिकल्स बाहर लेकर आ रहा है वो सीलिएटेड होता है। इस ग्लैंड का फंक्शन होता है कि डाइजेस्टिव एंजाइम सिक्रीट करे, साथ में ये इसके सेल्स जो हैं वो फूड पार्टिकल्स को एब्जॉर्ब करने का भी काम करते हैं। आ, फिर उनका वो इंजेस्ट करके उस इंट्रासेलुलर digestion भी परफॉर्म करते हैं यहाँ पर।
तो यूनियोजोइक या लेमेलिडेंस जो है प्लैंक्टोनिक फीडर्स होते हैं। डायटम्स, प्रोटोजोआ, जो भी माइक्रो ऑर्गेनिजम्स या ऑर्गेनिक डिट्रिटस इन्हें अपने आसपास जो है मिल रहा है उस पर ये फीड करते हैं। तो इनमें एक वाटर करंट सर्कुलेट होता है, फिल्टर feeding होती है, जिसमें क्या होता है कि वाटर करंट जो कि प्रोड्यूस हुआ है उसमें जो फूड है उसको स्ट्रेन किया जा रहा है। तो काफ़ी माइन्यूट फूड पार्टिकल्स पर ये फीड करते हैं, इसलिए इन्हें फिल्टर फीडर्स कहा जाता है। तो यहाँ पे जो सीलिया हैं जो बीटिंग कर रहे हैं वो है गिल फिलामेंट्स के लेटरल सीलिया, जिनकी वजह से जो एक वाटर करंट वो प्रोड्यूस होता है वो वाटर करंट इंफ्राब्रेंकियल चैम्बर में जो एंटर करता है इन करंट साइफन के थ्रू। जब ये वाटर करंट एंटर करता है, फिर ये वाटर करंट एंटर करता है गिल्स में ऑस्टिया के थ्रू और बाहर निकलता है ये एक्सकरेंट साइफन से, जो सुप्राब्रेंकियल चैम्बर है मेंटल कैविटी का, वहाँ से। तो इस इनकमिंग वाटर में कई सारे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स प्रेजेंट होते हैं जो कि इसका फूड कॉन्स्टिट्यूट करते हैं। तो होता क्या है ये जो पार्टिकल्स हैं, फूड पार्टिकल्स हैं, ये एक्चुअली लेमिलर सरफेस तक आते हैं। वहाँ पर जो भी हैवियर पार्टिकल होगा उसे जो है वहीं पर मेंटल कैविटी में ड्रॉप कर दिया जाता है। जो गिल फिलामेंट्स के फ्रंटल सीलियाँ हैं वो यहाँ पर बीट करते हैं और जो जितने भी फूड पार्टिकल्स ड्रॉप किए गए मेंटल कैविटी में उनको म्यूकस के साथ मिलाकर जो म्यूकस शीट फॉर्म हुई है उसे फूड ग्रुप तक लेकर जाते हैं। फिर धीरे धीरे सीलियरी बीटिंग के थ्रू ये फूड जो है माउथ की तरफ जाता है, माउथ से एलिमेंट्री कैनाल में अंदर एंटर होता है। जो भी digestion होता है लेमेलिडेंस में वो आपका स्टमक में होता है। जैसा आपको मैंने बताया कि वहाँ पर जो क्रिस्टलाइन स्टाइल है वो वहाँ पर फंक्शन करता है, जिससे कि उसकी उससे जो फ्रेगमेंट्स डिटैच हो रहे हैं वो फूड पार्टिकल के साथ मिक्स हो जाते हैं, उसी में एंजाइम्स प्रेजेंट होते हैं। वहाँ से स्टमक से जो वहाँ पर जो सॉर्टिंग रीजन है वो क्या करता है कि जो फाइनल पार्टिकल्स हैं फूड के उनको डाइजेस्टिव ग्लैंड में मूव करता है, और अगर कोई ऐसे पार्टिकल्स रह गए हैं जिनका digestion नहीं हुआ है तो उन्हें इंटेस्टाइन में वो मूव करता है। जो भी एडजस्टेड जो भी वेस्ट मटेरियल होता है उसको इजेशन जो है वो रेक्टम फिर एनस के थ्रू वो क्लोएका में ओपन हो रहा है, और जो आउटगोइंग वाटर करंट होगा उसके थ्रू जो है ये वेस्ट मटेरियल बाहर बॉडी से निकाल दी जाता है।